नमस्कार, टैक्सलामा यूटूब चैनल पर आपका फर्स स्वागत है आज की इस वीडियो में मैं आपको सहच जनसेवा खेंद्र के बारे में बताने वाली हूँ सहच जनसेवा खेंद्र में भी आपको कई सारी गौर्मिन्ट सर्विसस मिल जाती हैं कई सारी बैंकिंग सर्विसस मिल जाती हैं जो कि आप अपने कस्टमर को प्रोवाइड कर सकते हैं इसी के साथ और भी कई सारी सर्विसस मिल जाती हैं जो कि आप अपने कस्टमर को प्रोवाइड करके अर्निंग कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं इसी जनसेवा केंद्र के बारे में आपको बताने वाली हूँ कि सहच जनसेवा केंद्र क्या है, इस पर क्या-क्या services available है, क्या-क्या courses available है, सहच जनसेवा केंद्र के लिए आप किस तरह से apply कर सकते हैं और कैसे आप इससे earning कर सकते हैं. तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, पूरा वीडियो देखें बिना स्किप किये, और अगर चानकारी पसंद आती है, तो वीडियो को लाइक जरूर करें, तो चलिए शुरू करते हैं, सहज जनसेवा केंद्र के बारे में जानने के लिए आपको सबसे पहले सहजcorporate.com प विसस देखने को मिलेंगी, जो कि आप customers को provide कर सकते हैं, और उससे earning कर सकते हैं. यहाँ आप सहज government के section में देख सकते हैं, कुछ government services हैं, जो कि आप अपने customers को provide कर सकते हैं, जैसे की pancard, fast tag, यहाँ सहज banking के section में कई सारी banking services हैं, जो कि आप अपने customers को provide कर सकते हैं, जैसे की account opening, R.D. F.D. Deposit and Withdrawal इसी के साथ सहज सुरक्षा के सेक्षन में देखेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारी इंसुरयंस सर्विसेज हैं जैसे कि Certificate आप लोगों को provide कर सकते हैं, जैसे कि Domestic Data Injury Operator, Certificate in Computer Application, Desktop Publishing, ये सारे Certificate आप अपने customers को provide कर सकते हैं, इसी के साथ सहज Pay, जिसमें की Pay, Electricity Bill, Mobile Recharges, DTH Recharge, ये सारी Services आप लोगों को provide कर सकते हैं, इसी के साथ यहाँ पर आपको सहज मनुरंजन जैसे Services देखने को मिल जाएं यहाँ पर, जो कि आप अपने customers को provide करके earning कर सकते हैं, तो अब मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से आपको सहज जनसेवा के इंद्र के लिए apply करना है, apply करने के लिए आपको सबसे पहले retail.sehas.co.in पर आना है, ये URL आपको description box में मिल जाएगा, वहाँ पर click करके आप direct इस प इस में आपको new registration के option को click करना है, इतना करने के बाद आपके सामने application form आ जाएगा, उसके बाद आपको SM category के section में आना है, यहाँ पर आपको जनसेवा केंद्र लेने के लिए सहज मित्र के option को select करना है, उसके बाद area opted for में अगर आप grammar क्षेत्र से हैं, तो आपको rural select करना है, और अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं, तो आपको urban select करना है, उसके बाद आपसे PM यानि के distributor ID मांगी जाएगी, और यहाँ पर आपसे reference सहज मित्र ID मांगी जाएगी, यह दुनों ID's तो आपके पास होंगी नहीं, तो इसे आपको blank ही छोड़ देना है, और continue के option पर click करना है, इतना करने के बाद आपने जो भी mobile number यहाँ पर enter किया होगा, उस पर एक OTP send किया जाएगा, जिसे आपको यहाँ पर fill up करना है, और continue के option पर click करना है, फिर यहाँ पर आप देख सकते है, mobile number verify हो चुका है, उसके बाद आपको whatsapp number के section में आना है, तो अगर आपका whatsapp number और mobile number द आपको यहाँ email ID के section में अपनी email ID fill up कर देनी है, और फिर check availability के option पर click कर देना है, और यहाँ पर अगर आप चाहें तो कोई alternate mobile number भी fill up कर सकते हैं, whatsapp number और alternate mobile number दोनों ही optional है, यह mandatory नहीं है, अगर आप चाहें तो इसे blank भी छोड़ सकते हैं, उसके बाद आपको your name and details के section में आन यहाँ upload pancard पर click करके आपको अपना pancard scan करके upload कर देना है, upload करते ही आपका जो pancard का data है, वो यहाँ पर automatically fetch हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आपको salutation के section में अपने हिसाब से salutation select कर लेना है Mr. Mrs. या Miss, mostly information आप यहाँ पर देखेंगे, pancard से यहाँ पर fetch हो गई है, automatically fill up हो article status choose कर लेना है, और इतना करने के बाद आपको save and continue के option पर click कर देना है,